तो hello friend, welcome back to my channel. दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल में, जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो बनाई थी कुछ दिन पहले, उसमें मैंने बताया था कैसे आप secure folder को क्रिएट कर पाएंगे और कैसे उसमें डेटे को डेटा या ऐप्स को रख पाएंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कैसे आप उसको Uninstall कर पाएंगे या डिलीट कर पाएंगे secure folder को, और जो भी उसका डेटा है उसको बैकअप कैसे ले पाएंगे ताकि बाद में उसको अपन रिस्टोर भी कर सकें। तो दोनों चीज़ें बताऊंगा, पहले बताऊंगा कैसे आप उसको बैकअप करेंगे और बाद में कैसे उसको Uninstall और डिलीट करने वाले हैं secure folder को। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो,
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ secure folder को कैसे बैकअप और बैकअप लें और कैसे उसको Uninstall करें। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा दोस्तों, secure folder में जाना होगा। तो आपको ये मैंने secure folder ये दिख रहा है, या फिर आपको यहाँ नोटिफिकेशन पैनल पे भी आपको मिल जाएगा secure folder, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। सॉरी, यहाँ से नहीं जाएगा, वहीं से जाएगा। आपको secure folder पे जाना है, यहाँ पर आपको उसको ओपन करना है। अपना जो भी आपने फिंगरप्रिंट या जो भी पैटर्न लगाया हुआ है आपको उसको यूज़ करके उसको पैटर्न में डाल देता हूँ। तो उसको इनेबल करके वहाँ पर चले जाना है। ये ओपन हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपकी जो भी गैलरी में फ़ोटोज़ हैं ये यहाँ पर ओपन हो जाएंगी, या भी आपके जो भी ऐप्स होंगी या जो भी चीज़ आपने यहाँ पर डाल रखी होगी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दिख रही होंगी या फिर अंदर होंगी। तो आपको उसके बाद करना क्या है, यहाँ जाना है थ्री डॉट्स में। थ्री डॉट्स में जाएंगे, यहाँ पर मिलेगा आपको सेटिंग का ऑप्शन। सेटिंग में जाएंगे दोस्तों, यहाँ नीचे तरफ आएंगे, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रिस्टोर का, आपको दिख रहा होगा। सबसे नीचे से आपको लास्ट थर्ड नंबर पर मिल रहा होगा बैकअप एंड रिस्टोर का। आपको उस पर क्लिक करना है बैकअप एंड रिस्टोर वाले ऑप्शन पे। तो यहाँ पर सबसे ऊपर आपसे बोलेगा ऐड अकाउंट, आपको अपना अकाउंट ऐड करना है जो कि आपका Samsung अकाउंट से लिंक्ड है। तो मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डाल के और अपनी ईमेल आईडी डाल के जो कि आपके Samsung अकाउंट से लिंक्ड है वो डालना होगा, और उसके बाद वहाँ पर उसको साइन इन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन इन क्लिक करेंगे वो साइन इन पे चले जाएगा और आपसे यहाँ पर एग्री करने को बोलेगा क्योंकि आप यहाँ पर लॉगिन कर रहे हैं। तो आपको उसको सबको कर लेना है एग्री। एग्री करने के बाद वो प्रोसेस होती जाएगी और एक ओटीपी आएगा मेरे, तो इसको भी मैं कर लेता हूँ कंप्लीट। तो दोस्तों टू स्टेप वेरिफिकेशन करने के बाद आपको कर देना है इसको ओके। जैसे ही आप ओके करेंगे तो ये आगे प्रोसेस हो जाएगा और ये आगे लॉगिन हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं दोस्तों लॉगिन हो गया है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर आना है बैक की तरफ और यहाँ पर आपको करना है backup secure folder पे डाटा पे क्लिक। अब जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे अब आपसे वो पूछने वाला है किस चीज़ का आपको बैकअप लेना है। तो मुझे यहाँ पर कॉन्टैक्ट का नहीं लेना, कैलेंडर का भी नहीं लेना, नॉर्मल फ़ोटोज़ का लेना है। तो मैंने उस पर क्लिक कर दिया। आपको जिस जिसका भी लेना आपको सबको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से कर देना है उसको बैकअप पे। जैसे ही आप बैकअप पे करेंगे वो बैकअप के लिए आपसे पूछेगा ओके करने को, आपको कर देना है ओके और यहाँ पर आपका बैकअप होना चालू हो जाएगा।
बैकअप होने के बाद दोस्तों ये कंप्लीट हो जाएगा। बैकअप नॉर्मल सा बैकअप था, ये कंप्लीट हो चुका है। बैकअप कंप्लीट होने के बाद अगर आप बाहर की तरफ आएंगे, आपको रिस्टोर करने के लिए भी बता दूंगा कैसे आप देख सकते हैं ये बैकअप हो चुका है। बैकअप होने के बाद आप बाहर आएंगे, यहाँ पर अगर आपको रिस्टोर करना है तो यहाँ रिस्टोर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका पूरा डेटा आ जाएगा और आपको उस पर क्लिक कर लेना है और वहाँ से आप उसको बैकअप से रिस्टोर कर पाएंगे। अब दोस्तों मैं बताने वाला हूँ कैसे आपको उसको Uninstall करना है। Uninstall करने के लिए आपको जाना है यहाँ पर मोर सेटिंग में। मोर सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ Uninstall वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप Uninstall वाले ऑप्शन पे आएगा, यहाँ पर आपसे ऑप्शन पूछेगा। यहाँ पर यह पूछ रहा है कि जो टिक मार्क लगाएगी, अगर आप उस पर टिक कर देंगे, जो भी आपकी गैलरी में फ़ोटो होंगी वो ऑटोमेटिक मूव हो जाएंगी आपकी नॉर्मल गैलरी में। तो आपको करना है येस, अगर नहीं करना हो तो न कर दीजिएगा। आपको करना है सिंपली Uninstall पे क्लिक। Uninstall करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर Uninstall हो चुका है और जो भी आपके secure folder में डेटा था सब डिलीट हो गया और बाकी पूरा secure folder आपका यहाँ से भी हट गया होगा। और यहाँ ऊपर देखेंगे, यहाँ ऊपर जो secure folder का आ रहा था वो भी वहाँ से टिक से हट गया है। तो ये secure folder पूरी तरह से यहाँ से डिलीट हो चुका है। अब आपको क्रिएट करना हो तो वापस से नई प्रोसेस करनी पड़ेगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप हमें डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई ज़रूर करूँगा दोस्तों। और हो सके तो मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, नीचे आपको Subscribe का बटन दिख रहा होगा, तो प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।